नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास iphone 13 है, 13 pro है या फिर कोई और मॉडल है तो यहाँ पे आप date and time की प्रॉब्लम को कैसे फिक्स कर सकते हैं। date और time आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे गलत शो हो रहा है, दस बज के पंद्रह मिनट आठ जनवरी। तो इसको ठीक करने के लिए आप चले जाएंगे setting पे। setting पे जाने के बाद यहाँ पे आप स्क्रॉल करेंगे, आपको यहाँ पे जर्नल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, जर्नल पे आप क्लिक कर लेंगे। इसके बाद स्क्रॉल करेंगे तो date and time का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप इस पर क्लिक कर लेंगे। और यहाँ पे आपको क्या करना है, आ, ये ऑटोमेटिकली सेलेक्ट करना है। इसे ऑन कर देंगे तो यहाँ पे मैनुअली आपको शो नहीं होगा, वरना मैनुअली करना चाहते हैं तो मैनुअली आप यहाँ पे date और यहाँ से नीचे से time सेलेक्ट कर सकते हैं, ए एम और पी एम यहाँ से आप लगा सकते हैं। ठीक है, ये तो हो गया कि आपका नॉर्मली। और इसके बाद यहाँ पे अगर ऑटोमेटिकली करना है तो ये जो ऑप्शन है आप इसे ऑन कर देंगे तो जो भी आपका time हो रहा होगा वो ऑटोमेटिकली सेलेक्ट हो जाएगा और date, ठीक है, ये आपके नेटवर्क से कनेक्ट होते ही सेट हो जाता है। अगर आपको 24 आवर्स वाला फॉर्मेट चाहिए तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं, चौदह बज के बत्तीस मिनट दिखाएगा। अदरवाइज़ यहाँ पे ये वाला चेंज कर सकते हैं, नॉर्मली ए एम पी एम वाला। तो इस टाइप से आप ऑटोमेटिकली date and time की प्रॉब्लम को फिक्स कर लीजिएगा। जैसे कि देख सकते हैं करेक्ट time और date आ गया है। तो इस टाइप से सेट कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।